हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? आज फिर हाजिर हूँ crypto के weekly analysis के साथ, जिसके अंदर मैं आपको सब BTC, एथेरियम और बाकी जितने भी टोकन हैं उनके बारे में सारी डिटेल्स बताऊंगा। आपको पता है इस वीकली वीडियो में हम लोग आपको ट्रेडिंग सेटअप देते हैं, crypto या टोकन से रिलेटेड हम आपको पॉइंट सजेस्ट करते हैं जिनको आप बाय करके इस वीक में प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं या सेल कर सकते हो, ट्रेडिंग कर सकते हो crypto के अंदर और forex के अंदर भी ट्रेड कर सकते हो crypto के ही ये कॉइन्स। तो देर किस बात की, आज के weekly analysis स्टार्ट करते हैं और देखते हैं सबसे पहले कि पिछले वीक हमने क्या किया और इस वीक में क्या होने वाला है और क्या हमारे टी पी टू ऊपर हैं या नहीं। आप वीडियोस को अभी से लाइक कर दें और पूरी वीडियो एंड तक देखिएगा। स्टार्ट करते हैं। My name is Raheel Nawaz, welcome to Forexustaad.com। सबसे पहले तो हम पिछले वीक की सबसे पहले बात करते हैं, पिछले वीक में क्या हुआ, मार्केट ने क्या किया। तो चलिए चार्ट पे देखते हैं। यहाँ पे देखें आप कि पिछले वीक मैंने आपको बोला था कि BTC को जितना ऊपर से मिल जाए आप इसको सेल कर लें। तो मैंने लाइव ट्रेडिंग रूम, जो हम लाइव ट्रेडिंग रूम यूट्यूब पे करते हैं, लाइव ट्रेड में करवाता हूँ, उस पर मैंने तेईस हज़ार सात सौ से मैंने सात सौ पचास के करीब करीब से मैंने BTC को सेल करवा दिया था लाइव ट्रेडिंग रूम में। और लास्ट वीक में आपको याद होगा कि मैंने लास्ट वीक जो weekly analysis दिए थे उसमें भी मैंने यही बात बोली थी मैंने आपको कि आप BTC जितना ऊपर जाए आप उसको सेल करें। और उसके पीछे मैंने रीज़न क्या बताई थी वो देख लेते हैं सबसे पहले। लेकिन उससे भी पहले हमें देखना पड़ेगा कि इस वीक में कौन कौन से तगड़े फंडामेंटल इवेंट्स हैं यूएसडी से रिलेटेड। तो यूएसडी से रिलेटेड अगर बात करें तो मंडे को कुछ खास नहीं है यूएसडी का। एफओएमसी की एक स्पीक है, आपको पता है पिछले वीक भी काफ़ी ज़्यादा स्पीक्स गुजरी हैं, तो इस वीक भी मंडे को सबसे पहले स्पीक है। और लेकिन स्पीक जो है ना वो येलो है, यानी कि लो इम्पैक्ट है। इसके अलावा अगर बात करें हम चौदह फरवरी यानी कि ट्यूसडे की, तो ट्यूसडे वाले दिन सीपीआई का डाटा है। आपको पता है सीपीआई एक लीडिंग इंडिकेटर है, इसका ऊपर मार्केट के ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है। सो ये सीपीआई का, कोर सीपीआई का डाटा है। उसके बाद अगर बात करें बुध की, retail state and empire state manufacturing की डाटाज हैं, तो बुध वाला दिन भी काफ़ी मज़े का होने वाला है। अगर इसके बाद बात करें जुमेरात की, तो जुमेरात वाले दिन पीपीआई का डाटा है, ठीक है। तो पीपीआई का डाटा भी एक लीडिंग इंडिकेटर ही है और ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। इसके अलावा अगर हम फ्राइडे की बात करें तो फ्राइडे वाले दिन भी यूएसडी की दो तीन न्यूज़ हैं, लेकिन ये सारी लो इंपैक्टेड है, इसका कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता। तो ये थे हमारे पास कुछ इवेंट्स। अब बढ़ते हैं हम अपने टेक्निकल weekly analysis की तरफ। ओके जी, सबसे पहले weekly analysis करने के लिए हमें वीकली चार्ट देखना पड़ेगा, क्योंकि वीकली चार्ट की कैंडल क्लोज हो चुकी है। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने ही है कि लास्ट वीक की भी बेरिश कैंडल क्लोज हुई और इस वीक की भी बेरिश कैंडल क्लोज हुई, विच इज़ इंडिकेटिंग अस के मार्केट का जो ट्रेंड है वो बुलिश में नहीं हुआ। अभी जो बुलिश में मूव हुई है वो ट्रेंड चेंजिंग मूव नहीं थी। यहाँ पे हमें क्लियर कट इंडिकेशन मिल गया कि अभी हमें लॉन्ग टर्म के लिए बाय नहीं करना, ठीक है, नंबर वन। नंबर टू, अभी तक जो हमने इवेंट्स देखे हैं जो इस वीक में भरपूर है, सीपीआई है या पीपीआई है या मैन्युफैक्चरिंग के डाटा है, ये सारे के सारे डाटा जो हैं ये लीडिंग इंडिकेटर्स हैं और ये इंडिकेटर्स मार्केट के अंदर आने वाले दिन में जो यूएसडी के अंदर तेज़ी या मंदी आनी है या जो उनकी इकॉनमी है, डॉलर ने स्ट्रांग होना है या वीक होना है, उसके बारे में इंडिकेट करेंगे। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाटाज हो जाते हैं हमारे लिए। तो अगर आप डॉलर इंडेक्स के चार्ट देखो तो पिछले दो वीक से अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा ये भी बुलिश मूव कर रहा है, जिस जो कि मैं लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया भी था। सो, इस वीक में टू बी वेरी ऑनेस्ट मुझे नहीं लग रहा कि कुछ ऐसा हो जाए कि मार्केट वापस नीचे की तरफ आ जाए, ठीक है। तो मुझे लग रहा है डाटाज अच्छे ही आएंगे जिस तरह उनके एनएफपी डाटा आया है। दूसरी बात यह है कि ये डाटाज अच्छे आएंगे ये बुरे आएंगे, हमें टेक्निकल चार्ट बता रहा है भाई। ये देखो, ये दो डोजीज बनी और उसके बाद मार्केट ने दो वीक से बुलिश मूव करनी स्टार्ट की हुई है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि डोजीज की कंफर्मेशन हो चुकी है और मार्केट ने डॉलर ने मजबूत होना है। अगर डॉलर मजबूत होगा डॉलर तो BTC जो है वो डाउनफॉल मूव करेगा। अच्छा, तो BTC कितना नीचे मूव कर सकता है? तो BTC की हमारे पास जो उन्नीस हज़ार या बीस हज़ार वाली एक सपोर्ट लाइन है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। उन्नीस हज़ार, बीस हज़ार, अठारह हज़ार के दरमियान दरमियान मार्केट वापस से ट्रेड हो सकती है, ये याद रखिएगा। और अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए बाय करना है तो इन्हीं प्राइसेस पे आने का वेट करें और फिर बाय करें। अब हम चलते हैं डेली के चार्ट की तरफ और डेली के चार्ट के अंदर देखते हैं कि मार्केट के अंदर कौन कौन सी जो है अपॉर्चुनिटीज़ है इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए। तो इंट्राडे ट्रेडर के लिए अभी भी सेलिंग की साइड अपॉर्चुनिटीज़ है। मार्केट ने जो ये देखा ऊपर वाली साइड पे विक छोड़ी है, हमने उनको सेल किया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अब मंडे को मार्केट ओपन होती है, थोड़ा सा पुल डाउन करती है या थोड़ा सा पुल अप करती है तो फिर आपने सेल की ट्रेड ही लेनी है। अगर थोड़ा सा पुल डाउन भी करे तो फिर आपने इस लेवल से ऑलमोस्ट बाईस हज़ार दो सौ से आपने सेल ही करना है और हमारा जो टेक प्रॉफिट है वो बीस हज़ार से नीचे नीचे है। आप अठारह हज़ार पे लगा लें, अठारह हज़ार पाँच सौ पे लगा लें, उन्नीस हज़ार, उन्नीस हज़ार पाँच सौ पे लगा लें, अपना take profit it's totally up to you guys. Okay, अब हम बात करते हैं कॉइन मार्केट कैप के बारे में और इसमें देखते हैं कि कौन कौन सी हमारे लिए अपॉर्चुनिटीज़ है। इसमें जो ट्रेंडिंग कॉइन है तीन, अनफॉर्चुनेटली उन तीनों में से कोई मेजर कॉइन नहीं है, वो सारे छोटे छोटे टोकन हैं, जिस तरह के एफ ई टी, जिस तरह के टाबू, ये भी एक कॉइन है और ये अच्छा कॉइन है। और इसके अलावा एक और कॉइन है, ये डॉट कॉम कोई वेबसाइट है, इनका टोकन है ये, उसका ये भी ट्रेंडिंग में चल रहा है। एनी how recently added में जो कॉइन है ये इतने भी सस्ते नहीं है कि हम एक डॉलर में मिलियंस ले लें, तो सोच समझ के आपने इन्वेस्ट करनी है, ठीक है जी। अगर हम बात करें प्रीवियस वीक की तो प्रीवियस वीक में आपको लाल है, लाल है, लाल है, मार्केट ज़्यादातर लाल ही नज़र आएगी लास्ट सेवन डेज़ में। सो कोई मेजर अपडेट नहीं है फिलहाल मार्केट के अंदर। अगर हम बात करें अथीरियम की तो अथीरियम के अंदर भी हमें जो सेलिंग पॉइंट है वो तकरीबन 1650 से था, ठीक है। लेकिन हमने अथीरियम को सेल नहीं करवाया, अथीरियम को हमने बाय करवाया है। कहाँ से बाय करवाया है? तेरह सौ से, तेरह सौ पचास से, और पेंडिंग ऑर्डर रखवा दिया, ठीक है। अब मार्केट आ जाए तेरह सौ पे आ जाए, तेरह सौ पचास पे आ जाए, हम इसको बाय साइड पे ट्रेड करने का सोचेंगे, ठीक है जी। तो अथीरियम को इसलिए सेल नहीं करवाया कि अथीरियम मेरा फेवरेट कॉइन है और मैं ये चाहता हूँ कि अथीरियम ज़्यादा से ज़्यादा अप जाए, और मुझे लगा नहीं था कि अथीरियम BTC के साथ इस दफ़ा मूव करेगा, लेकिन BTC के साथ मूव किया। सो, आज की इस वीडियो को हम इतना ज़्यादा लंबा नहीं खींचेंगे। आप कमेंट में बताएं कौन कौन से और कॉइन्स हैं जिनके आप एनालिसिस चाहते हैं, तो मैं उनके एनालिसिस अपने weekly analysis की वीडियो में रिकॉर्ड किया करूँगा। अच्छा, अब हमारे पास तीन चीज़ें आ गई। नंबर वन मैं रिपीट कर रहा हूँ, नंबर वन हमारे पास ये आ गई है कि जो हमारे पास इवेंट्स हैं उन इवेंट्स में जो C P I, P P I और मैन्युफैक्चरिंग के डाटाज हैं उनमें हमें लग रहा है कि यूएसडी की इकोनॉमी जो है वो स्ट्रॉन्ग होगी और डॉलर जो है थोड़ा सा अप मूव करेंगे। नंबर टू, जो डॉलर का हमने technical analysis किया है उसके मुताबिक में हमें वो अप साइड पे लग रहा है। नंबर थ्री, जो BTC है, BTC के अंदर भी हमने जो technical analysis की है उसके अंदर भी हमने ये फाइंड किया कि BTC जो है वो डाउन ट्रेंड में है और अभी भी वो अप ट्रेंड के ऊपर पूरी तरह गया नहीं है, उसने रिट्रेसमेंट अभी लेनी है नीचे, तो हम BTC को भी नीचे से ही बाय करेंगे अगर बाय करना है, वरना BTC को हम सेल ही करेंगे जो मैंने सेल करवा रखा है ऑलरेडी, ठीक है। नंबर फोर, हमने अथीरियम के कॉइन को सेल नहीं किया, हमने अथीरियम के कॉइन को नीचे से बाय किया है विच इज़ ऑलमोस्ट तेरह सौ और तेरह सौ पचास, ठीक है। और BTC को अगर आपने बाय करना होगा तो वो बाइंग प्राइस होगी आपकी ऑलमोस्ट अठारह सौ के करीब करीब, ठीक है। तो BTC को हम बाय करेंगे। लेकिन अब हम हम इंट्राडे ट्रेडर बन चुके हैं, चाहे वो किसी भी ब्रोकर में हम करें, चाहे बिनांस में करें, हम इंट्राडे ट्रेडर हैं। और इंट्राडे ट्रेडर क्या करता है कि वो डेली बाय एंड सेल करता है, तो हम सेलिंग की अपॉर्चुनिटी तलाश करेंगे in crypto market right now. बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट में अपनी राय दें, कम और से कॉइन्स हैं जिनके ऊपर आप एनालिसिस चाहते हैं वो लिखें, और अगले हफ्ते मैं उन कॉइन्स या उन टोकन को भी एनालिसिस करूंगा। आज की वीडियो के लिए यहाँ तक की इजाज़त दें, अगली वीडियो तक के लिए इंशाल्लाह अगली वीडियो में मैं आपको कुछ और टेक्निक्स भी टीच करूंगा कि crypto market में आप किस तरीके से प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।